Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है। इस फ्री एजुकेशन का लाभ उठाते रहिए। आपको जो फ्री में मिल रहा है वो भी हर एक चीज़ बड़े अच्छे तरीके से सिस्टमेटिक ढंग से मिल रही है, तो क्यों नहीं फ़ायदा उठाएंगे। सारे आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन फ्री में मिलते हैं, NCERT सोल्यूशन फ्री में मिल रहे हैं। और देखिए अब तो हम worksheet भी आपके लिए लेकर आ गए, वो भी 100% फ्री। तो ये जो वर्कशीट्स हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं Class 5th की हिंदी की हमारी बुक जो रिमझिम है, उनके चैप्टर की हम worksheet ला रहे हैं। तो ये worksheet आपके प्रैक्टिस के लिए है, जिसे हम कोई चैप्टर समझ लेते हैं, उसको अच्छे से हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन पढ़ लिया, हमने उसके बाद NCERT सॉल्यूशंस भी पढ़ लिए। अब ये लगता है कि भाई ये चैप्टर आपको ठीक से समझ में आया कि नहीं आया। जब टेस्ट या एग्ज़ाम होते हैं तो इनका हमें रिवीजन करना पड़ता है। अब हम चैप्टर तो पढ़ चुके हैं, तो फटाफट हम रिवीजन करने के बाद अगर एक बार ये worksheet सॉल्व कर लेंगे ना, तो हमारा पेपर जो है ना, यानी कि हम जो भी टेस्ट देने जा रहे हैं वो फटाफट हमारा 100% श्योर हो जाएगा कि हमने अच्छे से पढ़ लिया। क्योंकि इस worksheet में हम हर तरीके के प्रश्न लेकर आ रहे हैं आपके लिए। आपके लिए बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि एमसीक्यूज़ भी हैं, फिलअप्स हैं आपके, आपके ट्रू एंड फॉल्स हैं, आपके शॉर्ट और very short answer question answers हैं। इसके अलावा व्याकरण आधारित भी बहुत सारे प्रश्न हैं। तो इस तरीके से आपका ये पूरा चैप्टर अच्छे से रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो शुरू करें। आज जो हम लेकर आए हैं अपनी रिमझिम बुक का चैप्टर है हमारा chitthi ka safar, उसका जो पार्ट नंबर 6 है chitthi ka safar, इसको आ, आज हम क्या करेंगे, worksheet रूप में करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे पास में शुरू हो रहा है वो है हमारे एमसीक्यूज। क्या बहुविकल्पीय प्रश्न या जिसको हम बोलते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो क्योंकि अब आप धीरे धीरे बड़ी क्लास में आ रहे हैं ना, तो आपको एक ही क्वेश्चंस को हम कितने तरीके से जानते हैं। जैसे हम लोग एमसीक्यूज तो जानते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन दिया रहता है उसमें कई ऑप्शंस दिए रहते हैं, उसमें से हमें एक चूज़ करना पड़ता है। अब लेकिन हिंदी में इसे क्या बोलते हैं? हिंदी में इसे बहुविकल्पीय प्रश्न बोलते हैं या वस्तुनिष्ठ प्रश्न बोलते हैं। तो ये ध्यान रखिए, क्योंकि हिंदी के पेपर में जब आएगा तो आपको पता होना चाहिए कि इस क्वेश्चन को क्या बोला जाता है। हुँ? तो शुरू करते हैं। यहाँ पर क्या दिया है, प्रश्नों के सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। यानी कि क्वेश्चन है, उस पर चार ऑप्शन है, जो सही है उस पर हमें टिक मार्क करना है। चिट्ठी के लिफाफे पर शहर के नाम के बाद क्या लिखा रहता है? जो हम लोग चिट्ठी पढ़ते हैं ना, उसका जो लिफाफा होता है उस पे लिफाफे के शहर का जो नाम होता है, शहर के नाम के बाद क्या लिखा रहता है, वहाँ पर लिखा रहता है आपका पिन कोड, है ना। 6 डिजिट्स का पिन कोड होता है ना, आपके एरिया का भी पिन कोड है तो वो शहर के बाद उसका पिन कोड लिखा रहता है। नेक्स्ट आते हैं, किसी भी जगह का पिन कोड कितने अंकों का होता है? तो अभी हमने बताया कितना, 6 डिजिट यानी कि 6 अंकों का होता है। नेक्स्ट है, कौन से राज्य की पुलिस अब भी कबूतरों से संदेश पहुंचाने का काम ले रही है? तो चैप्टर में क्या बताया था, जहां पर हुमर कबूतर अभी भी उड़ाए जाते हैं संदेश पहुंचाने के लिए, वो स्टेट कौन सा है? वो है उड़ीसा।
उड़ीसा राज्य में अभी भी कबूतरों का इस्तेमाल किया जाता है संदेशों को पहुंचाने के लिए। नेक्स्ट है, हुमर कबूतर का जीवन काल सामान्य रूप से कितने वर्षों का होता है? ये जो कबूतर जो पहुंचाने का काम करते हैं, इनका जीवन काल, हर किसी का जीवन काल एक डिसाइडेड होता है ना, तो इनका कितना होता है? तो इनका जो होता है वो है आपका 15 से 20 वर्ष का, यानी कि 15 टू 20 इयर्स ही ये लोग जीवित रहते हैं। नेक्स्ट है, पिन कोड की शुरुआत किस विभाग ने की थी? कौन सा ऐसा विभाग था जिसने इस पिन कोड की शुरुआत की? पहले नहीं होते थे, बाद में शुरू हुए ये। कब शुरू हुए ये भी हमारे चैप्टर में था ना, अभी हम पढ़ेंगे उसको भी। तो ये किस विभाग द्वारा शुरू किया गया था? तो वो विभाग था आपका डाक तार विभाग। कौन सा विभाग था? डाक तार विभाग। याद रखिएगा, बहुत जरूरी है इसे याद रखना। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में संदेश लेकर कौन जाते थे? भाई डाक सर्विस तो शुरू हुई रिसेंटली, उससे पहले बहुत समय पहले, बहुत समय पहले उस समय क्या कौन लेके जाते थे, संदेशों पहुंचाने का काम कौन करते थे? गाय, भालू, कबूतर या मंत्री? तो सबसे पहले कबूतर पहुंचाया करते थे। फिर ये संदेश, भाई कभी कोई कबूतर को बाज खा जाए, कभी कोई कबूतर को कोई शिकारी मार दे, तो कभी-कभी संदेश नहीं पहुंचता था। तो उस कंडीशन में क्या हुआ, जो है हरकारे लेकर जाने लगे, यानी कि जो मनुष्य एक आदमी होता है वो संदेश लेकर पैदल जाने लगा। फिर भाई पैदल बहुत समय लगता था, तो फिर वो घुड़सवार यानी कि घोड़े पे सवार होकर वो हरकारा संदेश लेकर, तो धीरे धीरे क्या है ये प्रोसीजर आगे बढ़ता रहा संदेश को पहुंचाने का काम। पहले कबूतर पहुंचाते रहे, फिर आदमी लेकर यानी कि हरकारे लेकर जाते रहे, फिर हरकारे घुड़सवार होकर लेके जाते रहे। तो बहुत तरीके से धीरे धीरे ये प्रगति में आता। तो बहुत प्राचीन काल में कबूतर जो हैं वो संदेश लेकर जाया करते थे। महाराजाओं के पास कौन से हरकारे होते थे? अब कौन किस तरीके, जो हरकारे मतलब क्या हुआ, जो संदेश लेकर जाते थे, ये कौन से हरकारे हुआ करते थे? घुड़सवार, गाड़ीवान, पैदल या ऊंटवार? तो महाराजाओं के पास हुआ करते थे आपके घुड़सवार हरकारे। अब हमारे पास और आगे के प्रश्न आए। क्या है प्रश्न? अब ये प्रश्न है सत्य और असत्य प्रश्न आपको बताने हैं, अर्थात ट्रू एंड फॉल्स। हम्म, जैसे हम लोग इंग्लिश में करते हैं ट्रू एंड फॉल्स, जो स्टेटमेंट सही होता है उस पर ट्रू लगा देते हैं, जो गलत होता है उस पर फॉल्स लिख देते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पर क्या दिया है, प्रत्येक स्थान का अपना पिन कोड नहीं होता है। अब ये स्टेटमेंट सही है या गलत? तो जाहिर सी बात है कि ये गलत है, क्योंकि हर राज्य का, हर जगह का, राज्य क्या बोले, हर जगह का, एक ही शहर में अलग-अलग जगहों का पिन कोड भी अलग-अलग होता है। तो ये स्टेटमेंट जो है ये गलत है, ये वाक्य गलत है, तो हम क्या लिख देंगे, असत्य। नेक्स्ट आते हैं, पिन कोड लिखे जाने पर पत्र पहुंचने में देरी नहीं होती, ये बात सही है। अगर हम कहीं का पिन कोड लिख देते हैं तो वो पत्र जल्दी पहुंच जाता है, इसलिए देर उसमें नहीं होती। तो ये क्या है, सत्य है।
नेक्स्ट आते हैं, पुराने ज़माने में हरकारे पैदल चलकर चिट्ठियां पहुंचाते थे। मतलब जो घुड़सवार हरकारे से पहले, कबूतर के बाद घुड़सवार हरकारे से पहले पैदल जाते थे हरकारे और पैदल जाकर इन चिट्ठियों या संदेशों को पहुंचाया करते थे। तो ये क्या है? सत्य है। नेक्स्ट आते हैं, पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1982 में हुई। ये सत्य है या असत्य है? ये असत्य है। क्यों? क्योंकि पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 यानी कि 72 में हुई थी। तो ये जो स्टेटमेंट है क्या हुआ? ये गलत है। हमारे देश के सभी कस्बों, शहरों, गांवों के नाम भिन्न हैं। तो जाहिर सी बात है, हम सभी को पता है, कोई एक ही शहर में अगर रहता है तो उसके गांव के भी अलग-अलग नाम होते हैं, उसके मोहल्लों के अलग-अलग नाम होते हैं, तो सभी जगहों के भिन्न-भिन्न नाम होते हैं। तो ये क्या है? सत्य है। नेक्स्ट आते हैं, पिन शब्द यानी कि पोस्टल इंडेक्स नंबर का छोटा रूप है। जो हम लोग पिन कोड लिखते हैं 6 डिजिट का, वो, वो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पिन नंबर दीजिए। तो अब ये पिन नंबर जो होता है ये किसका शॉर्ट फॉर्म है? ये है पोस्टल इंडेक्स नंबर। ये पिन का पी आई एन हम लिखते हैं ना, देखिए यहाँ पर पोस्टल इंडेक्स नंबर है। तो पिन पोस्टल का मतलब हो गया पी, इंडेक्स मतलब आई और नंबर मतलब एन। तो ये क्या हो गया? पी आई एन. पिन का हमारा फुल फॉर्म क्या होता है? Postal index number. तो अभी आप लोग बड़े होके जब आप एड्रेस एड्रेस लिखना शुरू करेंगे लेटर में ना, किसी को लेटर भेजेंगे या ईमेल करेंगे तो उस जगह भी आपको भी ये पिन डालने पड़ेंगे। तो ये हमारा क्या होता है? पोस्टल इंडेक्स नंबर। ये सही है, सत्य है। नेक्स्ट आते हैं, नीचे दिए गए शब्दों में से उचित शब्दों का प्रयोग करके रिक्त स्थान भरिए। अब हमारे पास क्या है, कुछ यहाँ पर नाम दिए गए हैं, देख रहे हैं आप, हम्म, कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हीं की इन्हीं की हेल्प लेते हुए हमें नीचे फिलिप्स फिल करने हैं, यानी कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहला क्या है, पत्र लिखे पते, पत्र में लिखे पते में सबसे छोटी इकाई ई, सबसे छोटी डैश इकाई से बड़ी होकर बड़ा आ जाता है। अब मतलब जब हम एड्रेस लिखते हैं तो सबसे छोटी इकाई कौन सी इकाई हम करते हैं, वो होती है, आप बोलते हैं हम भौगोलिक इकाई। क्या बोलते हैं उसको? भौगोलिक इकाई। भौगोलिक इकाई होता है मतलब कहीं पर भी हम एड्रेस लिखना जब शुरू करते हैं तो सबसे छोटी भौगोलिक इकाई होती है हमारे घर का नंबर। नंबर हुआ, फिर हमारे बिल्डिंग का नंबर, सोसाइटी का नंबर, मोहल्ले का पता, ये सब कुछ करते हैं। तो धीरे धीरे सबसे छोटी चीज़ क्या होती है, सबसे छोटा हमारा मकान होता है, उससे बड़ी हमारी क्या होती है, बिल्डिंग होती है, उससे बड़ा हमारा मोहल्ला होता है, उससे बड़ा हमारा एरिया होता है, फिर उससे बड़ा हमारा शहर होता है, उससे बड़ा हमारा राज्य होता है। तो इस तरीके से सबसे छोटी से हम बड़ी बड़ी इकाई भौगोलिक इकाई में, तो सबसे छोटी भौगोलिक इकाई क्या हुआ, हमारा घर हुआ। तो हम वहाँ से शुरू करते हैं लिखना। फिर आते हैं पिन कोड में प्रत्येक अंक का एक खास डैश अर्थ होता है। अब क्या अर्थ होता है वो आप लिखते हैं कि स्थानीय अर्थ होता है। अब जो हर एक अंक हमने आपको एड्रेस में भी, वो जब हमने चैप्टर एक्सप्लेन किया तो बताया था, जो भी नंबर दिया जाता है उसका एक खास स्थानीय, मतलब वो नंबर उस जगह के लिए दिया जाता है, कोई भी जगह के लिए, किसी भी जगह के लिए एक खास नंबर अलॉट कर दिया जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, खास स्थानीय अर्थ होता है। कानून व्यवस्था, संकट व अन्य मौकों पर डैश के लिए कबूतर बहुत उपयोगी होते हैं। अब कौन से मौकों पर, वो क्या होगा, कानून व्यवस्था, संकट व अन्य मौकों पर जो है संदेश के लिए कबूतर बहुत उपयोगी होते हैं। कहीं पर भी कुछ अगर आपदा विपदा आ जाए तो उसके लिए संदेश भेजने के लिए ये सबसे उपयोगी होते हैं। कौन, कबूतर। द्वितीय विश्व युद्ध में संदेशवाहक कबूतर की छपी कहानी डैश नामक किताब में दी गई है। तो वो कौन सी किताब थी, वो थी आपकी ग्रेनेक, ग्रेनेक किताब में दी गई है। अब आते हैं हमारे पास क्या है, नीचे लिखे अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। हमारे पास नीचे एक गद्यांश दिया गया है, उसे हमें पढ़ना है और फिर उस पे आधारित पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो ये गद्यांश कहाँ हमारे इसी चैप्टर यानी कि चिट्ठी के सफ़र से लिया गया है। तो क्या है देखिए, शायद ये पढ़कर तुम एक ऐसे कबूतर की कहानी पढ़ना चाहो जो दूसरे विश्व युद्ध में संदेश पहुंचाता था। इस कबूतर की कहानी नेशनल बुक ट्रस्ट में अंग्रेजी में छपी एक किताब में दी गई है। किताब का नाम ग्रेनिक है, जो कि इस किताब के हीरो का नाम भी है। अगर तुम हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो क्यों ना नेशनल बुक ट्रस्ट को पत्र लिखो कि वे इस किताब को हिंदी में भी छापे। यह रहा उनका पता, National Book Trust India, A five Green Park, New Delhi double one double zero one six. तो ये आपका क्या हो गया, एड्रेस भी दे दिया। तो हमने जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो कबूतर था उसकी कहानी के बारे में बात करी है। अब इस पर प्रश्न देखिए क्या है। पहला प्रश्न है, कबूतर किस युद्ध में संदेश पहुंचाता था? तो कौन से युद्ध की बात हुई, वो है द्वितीय विश्व युद्ध में पहुंचाता था। तो सही क्या है, कबूतर दूसरे विश्व युद्ध में संदेश पहुंचाता था। अब आते हैं दूसरा क्वेश्चन, उस कबूतर की कहानी किस प्रकाशक ने किस भाषा में छापी है? तो कौन से प्रकाशक ने छापी थी, वो था आपका नेशनल बुक ट्रस्ट और अंग्रेजी भाषा में। तो क्या है, उस कबूतर की कहानी नेशनल बुक ट्रस्ट ने अंग्रेजी भाषा में छापी है।
ये जो है आपके उस गद्यांश से लिए गए हैं, तो एक एक लाइन के आंसर्स रहेंगे, ज़्यादा लंबे नहीं होते हैं। फिर आते हैं नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया के कार्यालय स्थल पर पिन कोड क्या है। अभी हमने पिन कोड पढ़ा था ना, double one double zero one six, ये इसका पिन कोड था। तो क्या होगा, नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया के कार्यालय स्थल का पिन कोड है double one double zero one six. ठीक, अब हम आ जाते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न यानी कि वेरी शॉर्ट आंसर्स में। क्या किसमें आएंगे, वेरी शॉर्ट। शॉर्ट आंसर्स को हम बोलते हैं लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय को बोलते हैं very short answer. Pin code किसे कहते हैं, किसको बोला जाता है पिन कोड, तो वो क्या लिखेंगे हम, देखिए पते में शहर के नाम के बाद लिखे अंक को पिन कोड कहते हैं। जो हम एड्रेस लिखते हैं उसमें जब हम शहर का नाम सबसे आखिर में लिखते हैं तो उसके बाद जो है वो लिखा जाता है पिन कोड। हुमर कबूतर को किस कार्य के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, तो कौन से कार्य के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, वो है संदेश भेजने के लिए। तो क्या है, हुमर कबूतर को संदेश पहुंचाने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। तो यहाँ पर कबूतर का काम ही क्या था, वो सबको जो है वो संदेश पहुंचाने का काम करता था। तो ये क्या है, संदेश पहुंचा रहा है। फिर है पते में सबसे पहले क्या लिखा जाता है, सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, अपने घर का नंबर लिखते हैं ना, तो मकान नंबर लिख सकते हैं। तो क्या है, पते में सबसे पहले घर का नंबर लिखा जाता है। भाई हमारे घर में खाली हमारा नंबर, हमारा घर तो नहीं आएगा, बहुत सारे घर होते हैं, तो सबसे पहले जो हम लिखते हैं वो है हमारे घर का नंबर। नेक्स्ट आते हैं, पिन कोड की शुरुआत कब हुई थी? कब हुई थी? 15 अगस्त 1972, यानी कि 15 अगस्त 1972 में हुई थी। तो सही देखिए क्या है, पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को हुई थी। अब आते हैं पदम यानी कि जंस्कार किस चीज का नाम है, कौन सी चीज का है? ये एक जगह का नाम है जहां पर अभी भी हरकारे पैदल चलकर जो है डाकिए हैं या हरकारे हम बोलेंगे, पैदल चल के संदेशों को पहुंचाते हैं, क्योंकि वो रास्ता ऐसा दुर्गम है कि वहां कुछ भी नहीं पहुंच पाता है। तो क्या है देखिए, पदम यानी जंस्कार जम्मू और कश्मीर की ऐसी जगहों का नाम है जहां आज भी हरकारे डाक पहुंचाते हैं, क्योंकि वहां पे कोई व्हीकल जा ही नहीं सकता है। जैसे हमारे यहाँ देखिए क्या है, हमारे यहाँ अगर डाकिया आता है तो वो कैसे आएगा, बाइक से आएगा, साइकिल से आएगा, लेकिन ये जगहें ऐसी दुर्गम है कि यहाँ पे आपको पैदल ही जाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर रास्ते तक नहीं है। हम्म? फिर है ग्रेनिक पुस्तक के हीरो का नाम क्या है? तो अभी हमने पढ़ा था ना, ग्रेनिक पुस्तक में जो हीरो का नाम है वो भी ग्रेनिक ही है। तो सही क्या है, ग्रेनिक पुस्तक के हीरो का नाम ग्रेनिक ही है, क्योंकि जो उसका मेन नायक है या हीरो है उसी के नाम पर उस पुस्तक का नाम रख दिया गया है, जिसे National Book Trust of India ने छापा था।
नेक्स्ट आते हैं, अब हमारे पास है लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि शॉर्ट आंसर, जो अब थोड़े से बड़े होंगे, दो दो लाइन के आंसर्स जाएंगे। क्या है, पत्र पर आपने सही पते और समय पर पहुंचाना किन बातों पर निर्भर करता है। अपने अब कोई भी पत्र हम लिखते हैं, अब वो अपने सही पते पर पहुंचे और सही समय पर पहुंचे, तो ये दोनों चीज़ें अगर हम चाहते हैं तो ये डिपेंड किस चीज़ पे करेगा, कई चीज़ों पर डिपेंड करता है। अब चीज़ें देखिए वो क्या है। सबसे पहले पत्र का अपने सही पते या समय पर पहुंचना बहुत सी बातों पर निर्भर करता है, जैसे कि चिट्ठी किस स्थान में, किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, मतलब यहाँ से हम कहाँ भेज रहे हैं ये डिपेंड करता है। अगर बहुत लॉन्ग डिस्टेंस है तो उस हिसाब से समय लगेगा, नियर बाय है तो जल्दी पहुँच जाएगी। हम्म? फिर है संदेश पहुँचाने की कितनी जल्दी है, हम जो हमने संदेश पहुंचाया अगर हम उसे बहुत जल्दी पहुंचाना चाहते हैं तो उसका एक ज़रिया होता था, पहले तार करते थे हम, तो वो होता था। तो अब ये डिपेंड करता है कि हमने किस फॉर्म में उस संदेश को पहुंचाना है। तो, तो तुमने पूरा और ठीक पता लिखा है कि नहीं, तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है कि नहीं, और साथ ही बहुत ज़रूरी जो चीज़ है, हमने उस पर एड्रेस सही लिखा है कि नहीं, और साथ ही उसमें जो टिकट लगता है डाक टिकट, अगर हमने नहीं लगाया तो फिर वो जाएगा नहीं, तो उस कंडीशन में क्या होता है, फिर वो थोड़ा स्लो प्रोसीजर हो जाता है, तो हमें डाक टिकट लगाकर ही पोस्ट करना चाहिए। तो ये कुछ बातों पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है, पैदल हरकारों को किस किस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। देखिए, उन्हें मौसम की मार भी झेलनी पड़ती थी, जंगली जानवरों को भी झेलना पड़ता था, साथ ही डाकू और चोरों को भी झेलना पड़ता था। कि भाई पहले क्या होता था, डाक के साथ साथ बहुत सारे सामान भी जाते थे, लोग मनी ऑर्डर भी भेजते थे। मनी ऑर्डर का मतलब होता था, जैसे आजकल तो हम लोग पैसे बैठ के ट्रांसफ़र कर देते हैं, ऐसा नहीं होता था। पहले क्या होता था, हम लोग पैसे लेके जाते थे, डाकघर जाते थे, वहाँ पे मनी ऑर्डर लिखते थे, जिसको भी भेजना है उसकी स्लिप लिखते थे और पैसा जो है वो हम डाकघर में जमा कर देते थे। फिर वो जिसको पहुंचाना होता था वहाँ से जो डाकिया होता था वो पैसे और वो लिखी हुई स्लिप, यानी कि जहाँ पे एड्रेस और नाम लिखते थे हम, वो लेके वो जाता था। तो उसके पास खाली एक नहीं कई सारे मनी ऑर्डर्स होते थे, तो उसके पास काफ़ी पैसा हो गया, तो उनको लूटने के लिए चोर डाकू भी आ जाते थे। तो इस तरीके की बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। देखिए क्या है, पैदल हरकारों को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा। जैसे हरकारों को ना सिर्फ हर तरह की जगहों पर पहुंचना होता था, बल्कि डाक की रक्षा भी करनी होती थी। डाकू, लुटेरों और जंगली जानवरों की चपेट में भी आने का डर हमेशा बना रहता था। तो ये सारी चीज़ें, समय पहुंचानी, सब कुछ करना, ये प्रेशर, ऊपर से इन सब चीज़ों का भी डर रहता था कि कहीं जंगली जानवर ना आ जाएं, खा ना ले, क्योंकि पहले भाई बहुत ही ज़्यादा घने जंगल हुआ करते थे। अब तो देखिए हर जगह सड़कें बन गई, हम लोग आसानी से जा सकते हैं, लेकिन पहले जो है ये सड़कें नहीं हुआ करती थी, जंगल के बीच से रास्ता जाता था। अब कौन सा जानवर उस समय हमला कर दे, हम्म, ये होता था।
नेक्स्ट है, नाम ना होने से क्या समस्याएं आ सकती हैं। अगर हम कोई भी लेटर लिखें, उसमें एड्रेस तो लिख दिया लेकिन हम नाम नहीं लिखे तो क्या परेशानी आएगी? अरे जाहिर सी बात है कि वो लेटर जो है वो अपनी जगह ठीक से नहीं पहुंच पाएगा, मतलब पहुंच तो जाएगा लेकिन किसको देना है इस चीज़ की कन्फ्यूज़न रहेगी। नाम ना होने पर पत्र किसका है ये पता लगाना थोड़ा मुश्किल होगा। अब मान लीजिए एक घर में बहुत सारे लोग रहते हैं, अब पहुंच तो गया पते पर, अब उस पर नाम नहीं लिखा है, तो अब उस घर में अगर पांच सदस्य रहते हैं तो पांचों में किसके नाम का लेटर आया है, ये एक पता लगाना मुश्किल हो जाता है। अब हम आ जाते हैं भाषा आधारित प्रश्न, यानी कि हम जो है अपनी भाषा हिंदी से संबंधित कुछ प्रश्नों को करेंगे। यहाँ देखिए क्या दिया है, हिंदी भाषा में कुछ शब्दों में जा और फा के नीचे बिंदु लगाया जाता है जिसे नुक्ता कहते हैं, जैसे जंजीर, फकीर, फनकार, तेज आदि। तो अब आप सभी को पता है कि जब हम लोगों ने व्याकरण पढ़ी थी तो उसमें क्या था, जहाँ पर नुक्ता लगता है वो फा-, मोस्टली फारसी और उर्दू से लिए गए शब्द होते हैं। तो नुक्ते का मतलब होता है जैसे यहाँ बिंदी लगी ना, ये देख रहे हैं जा और फा के नीचे बिंदी लगती, तब ये जा नहीं कहलाता, तब क्या कहलाता है, ज कहलाता है। फा, फा नहीं कहलाता, फ कहलाता है। तो ये बोलने का अंतर हो जाता है। अब यहाँ पर हमारे सामने क्या, आवश्यकता अनुसार जा और फा के नीचे बिंदु लगाकर शब्दों को पुनः लिखिए। अब हमारे पास यहाँ पर शब्द दिए हैं, इनके नीचे हमें बिंदी लगानी है, यानी कि जिसको हम बोलते हैं नुक्ता लगाना है। अब यहाँ के क्या लिखा है, टेलीफोन लिखा है। क्या लिखा है, टेलीफोन, लेकिन क्या होता है, टेलीफोन होता है। तो यहाँ पर हम बिंदी लगा देंगे, ठीक। फिर नेक्स्ट आते हैं लिफाफा। यहाँ पे क्या लिखा है, लिफाफा। लिफाफा नहीं होता, क्या होता है, लिफाफा। क्या होता है, लिफाफा। तो ये हो जाएगा लिफाफा। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ लिखा है जहाज, जहाज, लेकिन क्या होता है, जहाज। क्या होता है, जहाज, ज निकलता है, जहाज। फिर होता है यहाँ लिखा है चीज, क्या लिखा है, चीज, लेकिन क्या होता है, चीज, ज निकलता है, चीज। तो ये यहाँ पे बिंदी लग जाएगी, ठीक है। तो इसको देखिए कैसे लिखते हैं यहाँ पर, टेलीफोन, लिफाफा, जहाज, और यहाँ पर क्या है, चीज। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ है गिराहबाज। क्या होता है, गिराबाज नहीं होता, गिराहबाज। क्या हजार नहीं होता, हजार। फिर सफ, सफर नहीं होता, सफर नहीं बोलते हम, क्या बोलते हैं, सफर। फिर है जिन, क्या जन, जिंदगी नहीं होता, जिंदगी होता है। क्या होता है, जिंदगी। तो इस तरीके से हम, आप बोलने की भी कोशिश करना, जैसे जैसे हम बोल रहे हैं ना, इनको आप बोलोगे तो आप जब बोलेंगे तो आपको नुक्ते का फर्क समझ में आएगा। सिर्फ देख के कर लेना नहीं होता। हिंदी भाषा में बहुत ज़रूरी है कि आपका प्रोनाउंसिएशन बहुत सही रहे। प्रोनाउंसिएशन मतलब आप जो बोल रहे हो वहाँ पर शब्दों का सही निकलना ज़रूरी है। अगर जब तक सही नहीं आप बोलोगे तब तक आप सही लिख नहीं पाओगे। ये एकदम थंब रूल है।
बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हम हिंदी में बहुत सारी मिस्टेक करते हैं, हम इनको कैसे सुधारें। तो इसको सुधारने का तरीका बेटा सिर्फ एक यही है, आप बोलो सही और जितना हो सके उतना हिंदी को लिखो, क्योंकि लिखने से ये होगा कि आप मात्राओं के ज्ञान से अच्छी तरह परिचित हो जाएंगे। जब हम बोलेंगे तो मात्राएं कैसे लगती हैं हमको इस चीज़ का ज्ञान बहुत अच्छी तरीके से हो जाता है, क्योंकि धीरे-धीरे जब आप बड़ी क्लासेस में बढ़ेंगे तो आपके लिए इतना समय नहीं रह जाएगा कि आप हर एक चीज़ को जो है बहुत बारीकी से जो है टाइम लेकर लिख सको। आपको लिखने के लिए ज़्यादा होगा, समय कम होगा। इसलिए मिस्टेक सुधारने का टाइम आप लोग के पास थर्ड फोर्थ फिफ्थ में होता है, जहाँ पर आप मात्राओं का अच्छा ज्ञान ग्रैब कर लीजिए, साथ ही साथ अपनी स्पीड बिल्डअप कर लीजिए। हम्म, चलिए आगे आते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया गया है हमारे पास में? आगे हमारे पास दिया है निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा शब्द छांट के लिखो। अब हमारे पास कुछ वाक्य दिए गए, इसमें से हमें संज्ञा शब्दों को निकालना है। क्या दिया है? उसकी बातों में मिठास है। क्या प्रश्न यहाँ पर वाक्य दिया है? अब इसमें यहाँ निकालेंगे हम मिठास। मिठास क्या हो गई? भाववाचक संज्ञा। ठीक है, फिर नेक्स्ट आते हैं, कल मैं संसद भवन गया था, तो यहाँ पर क्या संज्ञा हो गई? वो हो गया संसद भवन, ये हमारी संज्ञा है। ये संसद भवन हमारा क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं, गांधी जी बहुत बड़े व्यक्ति थे, तो अब यहाँ पर क्या है? गांधी जी हो जाएगा, गांधी जी हमारे व्यक्तिवाचक संज्ञा और व्यक्ति हमारा जातिवाचक संज्ञा। फिर आते हैं, मुझे उड़ीसा जाना है। अब उड़ीसा हमारा क्या हो गया? राज्य का नाम है, तो ये हो गया हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट आते हैं, लद्दाख बहुत ऊंचाई पर है। अब यहाँ पर क्या हो गया? ये है लद्दाख। लद्दाख हमारा क्या हुआ? आपका संज्ञा हो गया, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा। देखिए यहाँ पर कैसे है, मिठास, संसद भवन हमने लिया, गांधी जी और व्यक्ति लिया, उड़ीसा लिया और लद्दाख लिया। तो इस तरीके से हमने इसमें से संज्ञा शब्द निकाल लिए। नेक्स्ट आते हैं, वाक्यों को सही करके लिखो। अब हमारे क्या है ना, ये लिख, ये वाक्य जो है ये सार्थक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सही तरीके से शब्दों को अरेंज नहीं किया गया है और इनसे कोई अर्थ नहीं निकल रहा। अब हमें इनको सही से अरेंज करके एक सार्थक वाक्य बनाना है। सार्थक वाक्य मतलब होता है जहां पर उस वाक्य का अर्थ निकले, वो कहलाता है सार्थक। तो देखिए यहाँ पे दिया है जैसे है एक नाम ये। अब ये क्या होगा, क्या क्या होगा? एक नाम, जैसे, जैसे है एक नाम, तो यहाँ पे हो जाएगा एक नाम है यह जैसे। फिर है करता है बाज पर कबूतर हमला, तो क्या हो जाएगा? कबूतर पर बाज हमला करता है। नेक्स्ट है, है लोकप्रिय संग्रह टिकट का, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? टिक, टिकट संग्रह बहुत लोकप्रिय है। फिर आते हैं, होती है गिरहबाज कबूतर की एक प्रजाति, तो क्या होगा? गिरहबाज कबूतर की एक प्रजाति होती है।
अब यहाँ पर देखिए क्या है, ये नाम एक जैसे हैं। फिर हमने आया कबूतर पर बाज हमला करता है। फिर है टिकट संग्रह बहुत लोकप्रिय है। फिर है गिरहबाज कबूतर की एक प्रजाति होती है। तो इस तरीके से हमने निरर्थक वाक्यों को सार्थक वाक्यों में बदल दिया। अब नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित शब्दों से भिन्न अर्थ स्पष्ट होने वाले वाक्य बनाइए। अब एक ही शब्द के जो है कई अर्थ होते हैं, वो हम क्या कहलाते हैं, उसको बोलते हैं हम अनेकार्थी शब्द। अब यहाँ पर अंक है, अंक से क्या तात्पर्य होता है, अंक मतलब होता है नंबर्स, ठीक है, जिन्हें हम नंबर्स बोलते हैं, वन टू थ्री। एक तो अंक का नंबर वही होता है और दूसरा अंक का होता है गोद, यानी कि माँ की गोद जिसको बोलते हैं वो गोद। तो इन दोनों से हमने देखिए वाक्य बनाए हैं, क्या दिया है, पहला है संख्या और दूसरा है गोद। इस कक्षा में इतनी संख्या में छात्र हैं कि संभालना बहुत मुश्किल है। तो अब हमने यहाँ देखिए, यहाँ पर दे दी ना संख्या। फिर नेक्स्ट है गोद। बिट्टू को इतनी तेज नींद आ रही थी कि माँ की गोद में बैठते ही सो गया। हम्म अब नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पर है पत्र। पत्र मतलब क्या हो गया, एक तो चिट्ठी हम बोलते हैं और दूसरा होता है पत्ता। किसको बोलते हैं, पत्ते को। तो यहाँ देखिए क्या है, पत्ता है और चिट्ठी है। एक कमल का पत्ता कभी भी पानी में गीला नहीं होता। कमल का पत्ता देखिए उसके ऊपर पानी कभी भी ठहरेगा नहीं, वो कभी गीला नहीं होता। फिर है चिट्ठी, आज मैं अपनी बहन की चिट्ठी प्राप्त करके अत्यंत खुश हूँ। फिर नेक्स्ट आते हैं आम। एक तो फल होता है और एक होता है नॉर्मल व्यक्ति जिसको हम बोलते हैं, तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, सामान्य जिसको बोलते हैं। फल, नियमित फल के सेवन से मनुष्य स्वस्थ रहता है। फिर उसके बाद क्या है, सामान्य, वैभव बहुत ही सामान्य व्यक्ति है। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए पाठ में प्रयुक्त एक शब्द लिखिए। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, वाक्यांशों के लिए एक शब्द यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पहले दिया है घोड़े पर सवार, जो घोड़े पर सवार होता है उसको क्या बोलते हैं, घुड़सवार। फिर उसके बाद आए जहां जाना कठिन हो, क्या होगा वो, दुर्गम। फिर है चिट्ठी पत्री पहुंचाने वाला डाकिया। फिर है जिस पर संदेश लिखकर भेजा जाता है, जो हम जैसे लेटर है ना तो उसको क्या बोलते हैं, अंतर्देशी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अंतर्देशी। ब्लू कलर का एनवलप आता था उसको बोलते थे अंतर्देशी। संदेश लाने और ले जाने वाला संदेश वाहक। तो देखिए यहाँ लिखा है मैंने, घोड़े पर सवार घुड़सवार, जहां जाना कठिन हो दुर्गम, चिट्ठी पत्री पहुंचाने वाला डाकिया, जिस पर संदेश लिखकर भेजा जाता है अंतर्देशी, संदेश लाने और ले जाने वाला संदेश वाहक।
नेक्स्ट आते हैं विलोम शब्द लिखिए। अब यहां पर क्या होगा? दुर्गम, सुगम, उपयोगी, अनुपयोगी, सीमित, असीमित, आम, खास, छोटी, बड़ी, सवाल, जवाब। तो देखिए कैसे लिखा मैंने यहां पर। दुर्गम, दुर्गम मतलब जहां जाना कठिन हो, सुगम मतलब जहां जाना आसान हो, उपयोगी यानी कि यूजफुल, अनुपयोगी यूजलेस, सीमित मतलब लिमिटेड, असीमित अनलिमिटेड, आम यानी कि बहुत ही चीज जो आ, मतलब बहुत ही आसानी से मिल जाती है उसको बोलते हैं आम, खास मतलब बहुत ही प्रीसियस वस्तु जिसे बोलते हैं, छोटी स्मॉल, बड़ी जो है लार्ज, सवाल क्वेश्चन, जवाब आंसर। नेक्स्ट आते हैं बहुवचन लिखिए। अब कुछ चीजें होती हैं जिनकी बहुवचन, अब बहुवचन लिखते समय बहुत सारी हमें सावधानियां भी बरतनी पड़ती हैं। बहुवचन लिखते समय क्या होता है, जो एक वचन में जैसे यहाँ पर लास्ट में बड़ी ई की मात्रा आती है, जैसे यहाँ पर आपको देख रहे हैं बड़ी ई की मात्रा, वो हमेशा क्या हो जाएगी, छोटी ई की मात्रा में तब्दील हो जाती है। ये आपको ध्यान रखनी होती है, ये बहुत है। कुछ में आपकी चंद्रबिंदी लगती है, बिंदी लगती है, ये सब कैसे आएगा आपको, जितना आप इसको पढ़ेंगे लिखेंगे आपको आता जाएगा। जैसे यहाँ पर है इकाई, तो इसका हो जाएगा इकाइयाँ, तो देखो छोटी ई हो जाएगा, देखो मैंने भी बताया ना इकाइयाँ, तो जहाँ बड़ी ई थी वहां हमने क्या कर दिया, छोटी ई, या लगा दिया, या के ऊपर चंद्रबिंदी लग गया। फिर आते हैं कस्बा, तो क्या हो जाएंगे कस्बे, कस्बे नहीं आ रहा, देखना बोलते समय नाक अगर आपकी सिकुड़ रही है तो उस जगह बिंदी लगेगी। यहाँ पर हम कस्बे नहीं बोल रहे हैं, हम क्या बोल रहे हैं, कस्बे, बे आ रहा है इसलिए यहाँ पर बिंदी नहीं आएगी। फिर है प्रजाति, तो यहाँ तो छोटी ई की मात्रा ऑलरेडी है तो यहाँ पे भी छोटी ई की रहेगी। प्रजाति यहाँ, यहाँ देखिए निकल रहा है ना, मुंह से खोल मुंह बोलिए तो देखिए नाक से हल्का सा आ रहा है, प्रजातियां। फिर सेवा, तो क्या हो जाएगा सेवाएं, क्या हुआ सेवाएं। यहाँ पर हर कारा, तो क्या हो जाएगा हर का रे। अब ये ध्यान रखना है जहां पर आप नाक से निकलेगा वहीं पर बिंदी लगेगी, हर कारे। चिट्ठी, तो चिट्ठियां, यहाँ देखिए बड़ी ई की मात्रा थी, हमने इसे यहाँ छोटी ई की मात्रा में कर दिया और या लगाकर ऊपर चंद्रबिंदी कर दिया। तो बहुवचन बदलते समय इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। जहाँ पर भी बड़ी ई है वो हमेशा छोटी ई में बदल जाएगी, और अगर छोटी ई है तो छोटी ई रहेगी। ये मत करना कि छोटी ई की मात्रा बड़ी में बदल दो। देखो यहाँ पे जैसे छोटी ई की मात्रा थी तो यहाँ पर छोटी ई रही, हमने उसे बड़ी में नहीं बदला, तब वो बड़ी में छोटी ई छोटी ई रहेगी और बड़ी ई जो की मात्रा है जो वो छोटी ई में बदल जाती है।
अब यहाँ पर हमारा पूरा हमने worksheet ख़त्म कर दिया, ठीक है ना। देखा, तो इसी तरीके से हर चैप्टर की हम worksheet करेंगे, तो इस तरीके से आपका चैप्टर फटाफट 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 जो है वो रिवाइज होता रहेगा, ठीक है। तो Magnet Brains अब आपके लिए लेकर जो आया है वो है बुक्स और ई बुक्स। जैसे कि हम लोग उन्होंने सबसे पहले जब रिमझिम पढ़ना शुरू किया था तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वो पढ़ा था हम लोगों ने डिटेल एक्सप्लेनेशन। तो ये जो हम बुक्स और ई बुक्स लेकर आ रहे हैं ना, ये किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सभी क्लासेस के लिए है। अब ये क्लासेस के लिए सारे सारे सब्जेक्ट्स के लिए बुक बन गई, तो अब हम कैसे पढ़ेंगे, सारी बुक्स तो मिलती हैं, तो बिल्कुल परेशानी हुई है। ये बुक्स हमने आपकी बहुत ही सुविधा को ध्यान में रखते हुए बनाया है। तो जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि जब हमने रिमझिम पढ़ना शुरू किया था तो सबसे पहले डिटेल एक्सप्लेनेशन किया था, तो हमारे पास एक बुक क्या हो गई, हमारी डिटेल एक्सप्लेनेशन की बुक हो गई। हम्म, तो उसमें क्या है, हमारे जितने भी एक्सप्लेनेशन है वो सब रहेंगे। फिर उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, NCERT सोल्यूशन पढ़ा था, तो हमारी एक बुक में सारे चैप्टर के NCERT सोल्यूशन रहेंगे, तो वो एक हो गई हमारी NCERT सोल्यूशन बुक। फिर अब हम क्या कर रहे हैं, हम worksheet कर रहे हैं, तो इस तरीके से एक बुक हमारे पास क्या हो जाएगी, हमारी worksheet बुक। तो इसी तरीके से जैसे जैसे स्टेप स्टेप हम काम करते रहेंगे वैसे स्टेप स्टेप हम आगे बढ़ते रहेंगे और हमारी बुक्स आती रहेंगी। तो इनको आप कैसे ले सकते हो, इसको लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक को क्लिक करिए, उसके अंदर एक फॉर्म है, उस फॉर्म को फिल करिए। फिल करके जब आप सबमिट करेंगे तो हमारा एक टीम मेंबर आपसे बात करेगा इस बुक के रिगार्डिंग। तो बस बुक भी प्राप्त करिए और आसानी से अपनी पढ़ाई करिए। तो आगे और भी चैप्टर है, हम लेकर आते रहेंगे, साथ साथ में पूरी पूरी worksheet सॉल्व करते रहेंगे। अब इसके बाद वाला जो चैप्टर नंबर सेवन है उसे पढ़कर बैठिएगा और हमारे साथ worksheet सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। Thank you for watching, bye bye.